हमने देखा है हाल ही के दिनों में एसएससी ने अगली बार जो normalisation किया था उसमें 90% बच्चों का normalisation में नंबर बढ़ा था, बहुत कम बच्चों का normalisation में नंबर कम हुआ था। 90% बच्चों का normalisation में नंबर बढ़ गया। बच्चे ने दोस्तों अच्छे से पढ़ाई की है, अच्छे से एग्जाम दिया है, वो बच्चा बता रहा है कि हाँ भैया शिफ्ट में ऐसे भी नहीं कि क्वेश्चन पूरा इजी थे, 20 से 30 क्वेश्चन हार्ड थे। अब जिस बच्चे ने कुछ भी पढ़ाई तो नहीं, जो बच्चों ने अच्छे से पढ़ाई की उनको पता है क्वेश्चन हार्ड थोड़े मोड़े गिर रहे हैं और normalisation होंगे। अगले साल भी क्वेश्चन इजी आए थे, normalisation में नंबर बढ़े थे, इस साल भी normalisation में बढ़ेंगे। सभी दोस्तों को जय हिंद। SSC gd 24 की न्यूली भर्ती का normalisation कैसे होगा, किन बच्चों का normalisation में 10, 15, 20 नंबर तक बढ़ जाएंगे और किन बच्चों का normalisation में नंबर कम हो जाएगा, normalisation होता कैसे है, क्या ज्यादा नेगेटिव क्वेश्चन अटेंड करने से normalisation में नंबर कम हो जाते हैं या ज्यादा दोस्तों सही क्वेश्चन करने से normalisation में नंबर बढ़ते हैं, normalisation का तरीका क्या होता है, क्या आपका normalisation में नंबर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा। तो ये वीडियो देखने के बाद आपका सारा डाउट क्लियर हो जाएगा SSC gd के normalisation को लेके। सबसे पहले बात करते हैं normalisation के खौफ के बारे में, जो कि बहुत सारे टीचर्स के जरिए आपके मन में डाला जाता है कि SSC gd का जो normalisation में अगर आप दोस्तों ज्यादा नेगेटिव क्वेश्चन अटेंड करोगे तो normalisation में आपके नंबर नहीं बढ़ेंगे। एक्यूरेसी के ऊपर normalisation होता है, बट ये बिल्कुल भी गलत है। एक्यूरेसी के ऊपर normalisation नहीं होता है। आप चाहे दोस्तों कितना भी क्वेश्चन 80 से 80 क्वेश्चन भी अटेंड करके चले आओ, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है ना। अगर दोस्तों आपने क्वेश्चन कम अटेंड किया है, ज्यादा अटेंड किया है, इससे normalisation के ऊपर कोई फर्क नहीं पड़ता है। एक्यूरेसी डिसाइड नहीं करता कि normalisation आपके नंबर बढ़े कि नहीं बढ़ेंगे। अब दोस्तों ये कौन डिसाइड करता है कि normalisation में नंबर बढ़ेगा कि नहीं बढ़ेगा? तो एसएससी का normalisation करने का तीन तरीका है। पहला तरीका आपके शिफ्ट वाइज, कि सोचो दोस्तों आपके 23 फरवरी को एग्जाम हुआ है, इसमें आपने चार शिफ्टों में एग्जाम दिया हुआ है, इसमें दोस्तों फर्स्ट शिफ्ट में 52% क्वेश्चन बच्चों ने सही किया है, सेकेंड शिफ्ट में 75% क्वेश्चन बच्चों ने सही किया है, थर्ड शिफ्ट में भी 75% क्वेश्चन बच्चों ने सही किया है और फोर्थ शिफ्ट में 40% क्वेश्चन बच्चों ने सही किया है। तो सबसे हार्ड शिफ्ट आपके दोस्तों फोर्थ शिफ्ट को माना जाएगा और इस शिफ्ट में जिन बच्चों ने भी एग्जाम दिया है उन बच्चों का 10, 15, 20 नंबर तक बढ़ जाएंगे। और दोस्तों जो आपके फर्स्ट शिफ्ट में बच्चों ने एग्जाम दिया है इसमें भी दोस्तों नंबर बढ़ेंगे, लेकिन 2 नंबर, 3 नंबर, 4 नंबर तक बढ़ जाएंगे। लेकिन सेकंड और दोस्तों आपके जो थर्ड वाले बच्चों ने एग्जाम दिया है इनका नंबर दोस्तों कम हो जाएगा, हो सकता है वो 0.1 कम हो जाए या दोस्तों 2 नंबर तक कम हो जाए। तो इस टाइप के दोस्तों normalisation होते हैं, ये फर्स्ट तरीका है, ठीक है। लेकिन एसएससी ने हमने देखा है कि 2022 के बाद एसएससी ने normalisation में नंबर कम करना बंद कर दिया है। या तो वो नंबर बढ़ा देती है या तो वो जितना आपका स्कोर है उतना स्कोर आपका छोड़ देती है, लेकिन नंबर कम नहीं करती है। ये क्या है ना, 2022 से पहले आपके normalisation में नंबर कम हो जाते थे, बट अभी कम होने की संख्या बहुत कम हो चुकी है। एसएससी normalisation में नंबर कम नहीं कर रहा है।
अब दोस्तों दूसरा तरीका एसएससी का कि आपके आपके जो भी शिफ्ट होते हैं ना, उसमें आप सबको पता है चार सब्जेक्ट होता है। इसमें आपका दोस्तों मैथ के 20 क्वेश्चन, रीजनिंग के 20 क्वेश्चन, जीके के 20 क्वेश्चन, हिंदी के 20 क्वेश्चन आते हैं। अब दोस्तों हिंदी में सब बच्चे 20 में से 18 19 क्वेश्चन अटेंड कर रहे हैं और सब सही हो रहा है। जीके जीएस में बच्चे दोस्तों क्वेश्चन अटेंड कर रहे हैं, लेकिन 20 में से मात्र 10 क्वेश्चन या दोस्तों 12 क्वेश्चन अटेंड कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं रीजनिंग में बच्चे अच्छा क्वेश्चन अटेंड कर रहे हैं, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन, अठारह क्वेश्चन अटेंड कर रहे हैं। लेकिन मैथ में बच्चे क्वेश्चन बहुत कम अटेंड कर रहे हैं, पांच या दोस्तों छह अटेंड कर रहे हैं। तो इस शिफ्ट का सबसे हार्ड दोस्तों कौन है? मैथ है। मैथ में बच्चे बहुत ज्यादा कम अटेंड कर रहे हैं। तो जो बच्चे इस शिफ्ट में मैथ ज्यादा अटेंड करेंगे उनका दोस्तों normalisation में नंबर बढ़ेगा। एक नंबर की जगह दो नंबर हो जाएगा, दो नंबर की जगह तीन नंबर हो जाएगा, डबल डबल दोस्तों किया जाता है। ये दोस्तों आते हैं यहाँ पे क्वेश्चन के ऊपर normalisation होता है, इसलिए आप ये डिसाइड नहीं कर सकते कि दोस्तों चौबीस तारीख का फरवरी का एग्जाम हुआ है, वहां पे बहुत इजी क्वेश्चन गिरा था, हमने बहुत ज्यादा आंसर किया है तो normalisation में हमारा नंबर नहीं बढ़ेगा, ऐसा नहीं है। क्वेश्चन के ऊपर भी डिपेंड करता है कि Hindi, reasoning, English, GK, GS किस टाइप के क्वेश्चन आए थे और कितने परसेंट क्वेश्चन बच्चों ने अटेंड किया। तो इस टाइप से भी normalisation में नंबर बढ़ता है। एसएससी ऐसे भी normalisation में नंबर देता है। अब मैथ बहुत कम बच्चों ने अटेंड किया है, अब जिन बच्चों ने मैथ का क्वेश्चन ज्यादा अटेंड किया उनको ज्यादा normalisation में नंबर दिया जाता है। और ज्यादा क्वेश्चन अटेंड करने से normalisation में कोई फर्क नहीं पड़ता है, बस आपका सही क्वेश्चन होना चाहिए। और नेगेटिव मार्किंग वन बाई एट का है तो बच्चा तुक्का मारेगा ही और उसका सिलेक्शन होगा ही। अब दोस्तों एसएससी का फाइनल तरीका normalisation करने का, ये तरीके से एसएससी दोस्तों सबसे ज्यादा normalisation करता है। अब ये तरीका क्या है वो बताने से पहले बहुत सारे बच्चे मुझे पूछ रहे थे, सौरभ भैया हम अग्निवीर जीडी की तैयारी कर रहे हैं, हमारे लिए बेस्ट बुक कौन सी रहने वाली है? तो अग्निवीर जीडी के लिए चक्षु पब्लिकेशन की one of the best book market में आ चुकी है, जिसमें दोस्तों आपको मिलने वाले हैं 2400 प्लस बहुमूल्य क्वेश्चन, 50 आपको प्रैक्टिस मिल जाएंगे और ये आपके अग्निवीर जीडी में पूरी पूरी सहायता कर देगी सिलेक्शन लेने में और अपने नौकरी को पक्का करने में और आपके बदन पे वर्दी चढ़ाने में। इसी के साथ अगर आप दोस्तों अग्निवीर ट्रेड्समैन, टेक्निकल, क्लर्क और जीडी की तैयारी कर रहे हो तो इन सभी कैटेगरीज में भी चक्षु पब्लिकेशन की one of the best books आ जाती हैं। ये सारे बुक्स पूरी पूरी सहायता कर देगी। ये सारे बुक का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा, वहां से आप परचेस कर सकते हो और अपने सिलेक्शन को पक्का कर सकते हो अग्निवीर ट्रेड्समैन, टेक्निकल और दोस्तों नर्सिंग असिस्टेंट की पोस्ट में। तो देन दोस्तों अब आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर। तो दोस्तों ये है एसएससी का फाइनल तरीका normalisation करने का। अब ये फाइनल तरीका क्या है, तो देखिए एसएससी में हमेशा क्वेश्चन, आप देखिए जितने भी दोस्तों होते हैं ना क्वेश्चन, ये सारे क्वेश्चन में एसएससी एक चीज का फॉर्मूला अपनाता है, वो क्या, तीस क्वेश्चन एसएससी इजी डालता है, तीस क्वेश्चन एसएससी मॉडरेट डालता है और बीस क्वेश्चन एसएससी हार्ड डालता है। तो जो इजी क्वेश्चन होते हैं इस पे normalisation नहीं होता है, लेकिन जो मॉडरेट क्वेश्चन होते हैं इस पे normalisation होता है दो या तीन या चार नंबर का normalisation होता है। लेकिन जो हार्ड क्वेश्चन होते हैं इसमें normalisation डबल होता है। जैसे दोस्तों आपने एक क्वेश्चन सही किया, आपको दो नंबर मिलेगा, तो एसएससी उसको दोस्तों आपको तीन नंबर देगा, क्योंकि आपने हार्ड क्वेश्चन अटेंड किया, एक नंबर एक्स्ट्रा दे देता है, जो कि बीस, बीस जो हार्ड क्वेश्चन होते हैं। और ये हार्ड क्वेश्चन हर शिफ्ट में होता है, ऐसा नहीं कि सारे शिफ्ट में इजी होता है, नहीं, हर शिफ्ट में एसएससी हार्ड क्वेश्चन डालता है 20 नंबर अप्रोक्स, और वो 20 नंबर में से अगर आप 10 नंबर सही करोगे ना तो 10 नंबर की जगह आपको 40 नंबर मिलेंगे, वो दोस्तों आपके 40 से और बढ़ जाएगा, आपको 30 नंबर मिल जाएगा, क्योंकि एसएससी उसमें अच्छा खासा normalisation नंबर देता है बच्चों को। तो ये एसएससी का फाइनल तरीका है normalisation करने का, और यही तीन तरीके से एसएससी normalisation करता है। ना कोई एग्रेसिव फर्क पड़ता है एसएससी का, कितना भी क्वेश्चन अटेंड करो, दो बच्चा है सोच लो, ठीक है, 80 क्वेश्चन है, 80 में से एक बच्चे ने 70 क्वेश्चन अटेंड किया, ठीक है, और 70 का 70 क्वेश्चन उसका सही हो गया, और एक बच्चे ने पूरा 80 क्वेश्चन सही किया और उसका उसमें दोस्तों उसका 70 क्वेश्चन सही हुआ, 10 क्वेश्चन गलत हो गया। तो क्या normalisation में इस बच्चे के नंबर कम होंगे? नहीं, इसका नेगेटिव मार्किंग करने के बाद जितना नंबर बनेगा उतना नंबर रहेगा, कोई भी इसको दिक्कत नहीं होगा। और 70 क्वेश्चन वाला का normalisation में नंबर बढ़ेगा, तो जी हाँ, normalisation में भी उसका जो जितना उसने हार्ड क्वेश्चन अटेंड किया उतना normalisation नंबर बढ़ेगा, और इजी शिफ्ट होगा तो normalisation में नंबर नहीं बढ़ेगा। और इसने पूरा क्वेश्चन अटेंड किया है, उसका भी अगर हार्ड क्वेश्चन उसने अटेंड किया होगा 10 बार, तो उसका normalisation में पक्का नंबर बढ़ेगा, चाहे उसने पूरा ही क्वेश्चन अटेंड क्यों ना किया हो। तो क्वेश्चन अटेंड से कोई फर्क नहीं पड़ता है, चाहे आप कितना भी क्वेश्चन अटेंड कर लो, फर्क पड़ता है तो आपकी मेहनत से और सिलेक्शन से। और हमने देखा है हाल ही के दिनों में एसएससी ने अगली बार जो normalisation किया था उसमें 90% बच्चों का normalisation में नंबर बढ़ा था, बहुत कम बच्चों का normalisation में नंबर कम हुआ था, 90% बच्चों का normalisation में नंबर बढ़ गया था। अगली बार बहुत कम बच्चों का normalisation में नंबर कम हुआ था, और एसएससी ने बहुत ही अच्छा खासा normalisation दिया था 2023 में, मैंने खुद देखा है, 8 नंबर, 9 नंबर, 10 नंबर, 5 नंबर, 6 नंबर, इतने नंबर बढ़े हैं बच्चों के। कम, बहुत कम बच्चों के हुए थे, 1 नंबर 2 नंबर कम हुआ था, वो भी बहुत रेयर, गिनती के 1 से 2-3 बच्चे थे। अब दोस्तों सोचो कि इतना नंबर बढ़ रहा है, नेक्स्ट ईयर 2023 में इतने नंबर बढ़े थे। अब की बार बच्चे बोल रहे हैं कि सारा शिफ्ट का क्वेश्चन इजी आ रहा है, इजी आ रहा है, इजी आ रहा है, बट जिस बच्चे ने दोस्तों अच्छे से पढ़ाई की है, अच्छे से एग्जाम दिया है, वो बच्चा बता रहा है कि हाँ भैया शिफ्ट में ऐसे भी नहीं कि क्वेश्चन पूरा इजी थे, 20 से 30 क्वेश्चन हार्ड थे। अब जिस बच्चे ने कुछ भी पढ़ा ही नहीं, वो तुक्का मार पार्टी है, एक बक्कड़ बम्बे, वो 80 नंबर पूरे 100 100 में लगा धागा, चोर निकल के भागा वाला सिस्टम करेगा, तो उसका तो जैसे ही नाम, उसको पता ही नहीं है कि रीजनिंग के क्वेश्चन 20 आते हैं, हिंदी के क्वेश्चन 20 आते हैं, उसको कुछ पता ही नहीं है। वो कोई तो कह रहा 80 में 100 क्वेश्चन अटेंड करके आ गए, अरे तेरी माँ का। तो <laughs> इन लोगों से क्या बुद्धि लेना। तो ऐसे बच्चों से नहीं, जो बच्चों ने अच्छे से पढ़ाई की उनको पता है क्वेश्चन हार्ड थोड़े मोड़े गिर रहे हैं और normalisation होंगे। अगले साल भी क्वेश्चन इजी आए थे, normalisation में नंबर बढ़े थे, इस साल भी normalisation में बढ़ेंगे। और आप देख लेना 90% बच्चों के normalisation में नंबर बढ़ने वाले हैं, चाहे आपने किसी भी शिफ्ट में एग्जाम दिया होगा। अब वो वो एसएससी डिसाइड करेगा कि 5 नंबर देना है, 2 नंबर देना है, 3 नंबर देना है, लेकिन नंबर बहुत कम बच्चों के कम होते हैं। तो दोस्तों 100 में से तो 2% बच्चों के नंबर कम होते हैं, बाद बाकी दोस्तों 98% बच्चों का नंबर बढ़ता है। आपका भी नंबर बढ़ेगा, परेशान नहीं होना है। आपने पढ़ाई करके एग्जाम दिया है और आपने दोस्तों अगर हार्ड क्वेश्चन अच्छे से अटेंड किया होगा, आपका शिफ्ट भी हार्ड होगा, तो normalisation में आपके 20 नंबर तक भी बढ़ सकते हैं। ऐसा नहीं कि एसएससी नहीं बढ़ाता है, 20 नंबर भी एसएससी देता है, तो हो सकता है आपका 20 नंबर तो normalisation में बढ़ जाए और आपका सिलेक्शन हो जाए SSC GD में और आपके बदन पे वर्दी चढ़ जाए। और इस बार तो बदन में वर्दी चढ़नी है, चाहे normalisation में नंबर बढ़े या ना बढ़े, या दोस्तों कुछ भी हो जाए, normalisation के भरोसे आप नहीं हो, मुझे पता है आपने मेहनत की है, आपने Sourav Mishra inform को सब्सक्राइब किया होगा तो आपने जी तोड़ मेहनत की होगी आपकी जीडी एग्जाम के लिए, क्योंकि हमने अपने बच्चों को हमेशा मेहनत करना सिखाया है, किसी के तुक्का मार और दोस्तों ऐसे हवा में एग्जाम देना नहीं सिखाया, हमने अपने बच्चों को मेहनत करना सिखाया और वो मेहनती आप हो। और इस बार आपके बदन में वर्दी चढ़ेगी, किसी का बाप, किसी का normalisation, normalisation में नंबर कम हो बढ़े, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको। इस बार आपके बदन में वर्दी चढ़ेगी और मुझे पता है 90% बच्चों का normalisation में बढ़ता है, 5 10 3 2 1 कुछ भी बढ़ेगा, लेकिन बढ़ेगा। बहुत कम बच्चों का normalisation में नंबर कम होता है, तो मुझे नहीं लगता कि कम नंबर वालों में आपका नाम होगा अगर आपने दोस्तों ये फॉर्मूला अपनाया होगा, जो फॉर्मूला मैंने आपको एग्जाम देने से पहले भी बताया हुआ था, लेकिन दोस्तों एग्जाम के बाद भी आपको बता देता हूं, जिससे आपका दिमाग पूरा साफ हो जाए और इस बार आपके बदन पे वर्दी चढ़ जाए। तो जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ। सभी मेरे दोस्तों को जय हिंद, जय भारत। अगर इस चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, वीडियो को लाइक कर देना और हिम्मत नहीं हारनी है, बदन पे वर्दी चढ़ेगी, किसी का बाप आपका बदन पे वर्दी नहीं रोक पाएगा, ये आपके भाई को पूरा पूरी विश्वास है। बस इस विश्वास को कायम रखना और मेहनत ऐसे ही करते रहना, ऐसे मेहनत आज आप कर रहे हो और ये मेहनत ही आपका सिलेक्शन दिलाएगी और ये मेहनत ही आपके बदन पे वर्दी चढ़ाएगी। normalisation के खौफ से गुजरने की कोई जरूरत नहीं है, नंबर बहुत कम बच्चों का कम होता है, 90% नंबर बढ़ता है और आपका भी नंबर बढ़ेगा, इसका पूरा पूरी विश्वास है आपके भाई। जय हिंद, जय भारत, जय जगन्नाथ।